राउल गांदी जिन्दाबाद राउल गांदी जिन्दाबाद बहुत ही स्वागत अभी नंदन है जिनको सुनने के लिए हम बहुत देर से इंतिजार कर रहे थे वो हमारे बीच में पहुँच चुके है हमारे युवा नेता हमारे नोजवा नेता हमारे बीच में हम इनका स्वागत करते हैं अभी नंदन करते हैं साथियों, आज 2000 किलोमेटर से ऊपर हमारे राहूल गांदी जी पदियात्रा कर चुक है, हमारे लोगों की पीडा लेकर, हमारे लोगों के दुख दर्द को लेकर, हमारे युदानेता संघर्ज कर रहे हैं, हम साधू बाद याते हैं, राहूल जी आपको, ये आपने जो इतिय इतियास रचा है इस इतियास को कोई बदल नहीं सकता इतियास के पन्नों में हमेशा याद रखा जाएगा कि राहूल गांदी जी ने साड़े तीर हजार किलो मीटर की कन्या गुमारी से कश्मीर तक लोगों के दुख तकलीफ को देखते हुए पद्यात्रा की ये अपने आप पद्यात्रा करते हुए यहां पहुचे महाकाल की इस नगरी में हम अभिनंदन और स्वागत करते हैं मैं सबसे पहले हे जाए कि और एक भर मिलकर नाला लगाएंगे राहूल कांधी जिन्दाबाद दोनों हाथ उपर उठाकर राहूल कांधी जिन्दाबाद राहूल कांधी जिन्दावा राहूल कांधी जिन्दावा मैं सबसे पहले तो मैं संबत सरल जी जब अपनी कविता कहा है मैं अनॉंस कर देता हूं तब तक वो हमारे नेता राहूल गांधी जी का स्वागत अभी नंदन के लिए मैं हमारे परदेश कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्स कमल नाजी से कहूंगा कि वो स्वागत करें जर्मरकाज जी परतिपक्स के नेता वो स्वागत करें कमल पटेल जी जिला कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्स हैं रवी बदोरिया जी इन से कहूंगा कि यह स्वागत करें अभी नंदन करें शूरिये अस्त होने की ओर है तुम्हें अभी यह स्वागत होता रहेगा मैं संपत सरल जी से कहूंगा कि जब अपनी कवीता आप अपने पेश करें मैं इनका स्वागत करते हुए अधनी रहुल गांदी जी का स्वागत बंदन अभिनंदन सतकार होता हुआ भारत जोडो यात्रा की धुरी आधर निये रहुल गांदी जी सम्मान की ओप्चारिक्ताइं हो चुकी है और आधर निये कमलनाज जी का मुझे आदेश भी था दिग्विजे सिंग जी और तमाम लोग या बैठे हैं आज हम काफी समय साथ चले और मीडिया पे बात हो रही थी मैं उस मीडिया की बात से पहले मद्यप्रदेश की जनता की एक पीड़ा व्यापम को अपने व्यंगे के मादम से बताना चाहता हूँ व्यापम क्या था आप लोग भी ध्यान से सुनों कि सटायर में बात ऐसी कही जा सकती है आवेदन एक ने किया परिक्षा में दूसरा बैठा इंटर्व्यू तीसरे ने फेश किया नोकरी मिली चोथे को और करतारा पांचवा वेतन छठे ने उठाया और पैंसन हुई साथ में की अब आपकी तालियां वजेंगी जबकि साथ में की डेथ तभी हो गई थी जब पहले ने अपलाई किया था मीडिया को एक तो मुझे राउल जी पूछ रहे थे कि आप इतना व्यंग करते हो कभी कोई धंकी या कुछ इस तरह का आया मैंने का साथ हम लोग हसी मजाक में टाल देते हैं एक दिन के इंकम टेक्स के अधिकारी ने मुझसे मजाक की कि संपत सरल जी मोधी सरकार पे इतना तीखा बोलते हो किसी दिन छापा वापा वाले भीजवा देंगे मैंने का साथ एक हिंदी लेखक के घर में लाइबरेरी में गबन के नाम पर प्रेम चंद के गबन उपन्यास के अलावा क्या मिलेगा और अगली बात जो मैंने कई ता है वही अगर बीजेपी में आ जाता है तो उज्वल हो उठता है शायद यही प्रधान मंत्री की उज्वला योजना है कि आप ज्यादा मीडिया का टेंशन मतलो दो मिनिट में बात खतम करता हूं अकबार अब तीन चीजों के लिए पड़े जा रहे हैं बिजली कटोती उठावना और आसिफल और रोज नहीं निकलते हैं एक दिन तो अक अकबार के दफ्तर से दो लोग आ गए बोलो संपस अल लेकिन 16 पेज खाली दे जाये करो फिर मैंने रिशर्च की कि इतने अकबार बिखते कैसे हैं तो अचाने के एक दिन अकबार के दफ्तर से फोन आया बोलो संपस अलल जी आज आपका नाम हमारे अकबार में छपा मैं बड़ा खुस वाजिया आपका अकबार कहा मिलता है बो अरजन बैसी आते हैं एक मुद्दे का समर्थक दूसरा मुद्दे का विरोधी तीसरा बुद्दी जी दोनों को हड़काने वाला और चोथा एंकर तीनों को बढ़काने वाला अब आपकी तालिया उठेंगी चोथा एंकर तीनों को बढ़काने वाला बैस ओनी होती है गरी ब्रेकेंग न्यूज आत्म निर्भर नामक राज्य में डिजिटल क्रांथि वले ही होने को थी पर न्यूज क्रांथी हो चुकी थी न्यूज चैनल खबरें तलासते नहीं गरते थे और देतें नहीं फेलाते थे ब्रेकिंग न्यूज की तो मारा-मारी रहती थी एक दिन जोhl समराट चक्रवर्ति समराट कथा यहांसे शुरू होती है एक दिन जो ही समराट नहाकर श्णान घर से निकला त्योंहीं एक new channel ने breaking news नागी समराट नहाया कि दूसरे new channel ने खुशी जाहिर की समराट आज भी नहाया तीसरे न्यूज चैनल ने अटकले लगाई, समराट क्यों नहाया चोथे न्यूज चैनल ने नई जानकारी दी, समराट पहली बार नहाया पाँच्वे न्यूज चैनल ने आत्म निर्बरता की पुष्टी की, समराट खुद नहाया छटे न्यूज चैनल ने रहश्योत घाटन किया समराट पानी से नहाया साथ में न्यूज चैनल ने ब्रेकिंग न्यूज में गर्मी भरी समराट गरम पानी से नहाया आठवे न्यूज चैनल ने इस्तिती और साप की समराट साप पानी से नहाया नौवे न्यूज चैनल ने गुप्त जानकरी दी समराट स्नान घर में नहाया और तालियों से विदा करना दसवे न्यूज चैनल ने रहत भरी ब्रेकिंग न्यूज चलाई समराट आज तो नहाया अब मैं हमारे स्वागत भासन के लिए हमारे परतिपक्स के नेता श्री गोविन सिंग जी से कहूंगा कि वो आएं और अपने विचार रखें और स्वागत भासन दें आजनिये गोविन सिंग जी हमारे परतिपक्स के नेता हमारे और आप सब के नेता सम्मानी राहुन गांदी जी, मद्ध प्रदेश के नेता आधिनी कमंनाच जी, माननी हमारे प्रवारी संक्टन के आधिनी जेपी अक्रवान साब, सम्मानी राह साब, उपस्तित मंच पर सभी हमारे सम्मानी बरिश्ट जन और उपस्तित सम्मानी सभी सामने आये हुए देवियों सज्जनों और भाईयों कन्या कुमारी से कस्मीर तक जो रहावल गांदी जी के नेतत्व में भारा जोलो यात्रा प्रारणम हुई है भारती जन्ता पार्टी दोरा प्रदेश के हमारे नेतरे शिब्राजती ने कहा रहावल गांदी के साथ कोंच लेगा लोज़मार हमारे साथ है कांग्रेस पार्टी बुड़ों को पार्टी है लेकिन जब मैं मैं कहना चाहता हूं मोदी जी से और शिवराज सिंग जी से आज पूरी देश की तरणाई रहाउल गांजी के नेतत में जंसेलाब के सार निकल पड़ी है और यही जब देश की तरणाई जब निकल पड़ती है इसलक पर तो देश का भबस तरणाई नोजवारत्य करती है मानी राव जी मैं ज़्यादा बरह बोल के एक दो बात कहना चाहता हूँ आज सबसे ज़्यादा किसान दुखी है मोधी जी ने किसानों के गाउं गाउं में बोर्ड लगे है भारती जन्ता पार्टी ने गाउं में बाल पेंटिंग कराई है कि हम किसानों के संबान में 6,000 रुपाय तस एकड़ के माने किसानों के 6 एकड़ जिमिवश्य पांच वीगा मतल दस वीगाद 6,000 रुपाय दे रहें प्रदान मंत्री संबान दे मैं अभी खेती किसानी वाला हमारा परवार हम खेती करते है माने कि अब कहना चाहता हूं रावल गांदी दो हेक्टर पर जमीन पर कि अब डीजल के भाव बढ़ने से 2014 से और बरत्माराज तक डीजल के भाव पाँच निदाई गुडाई निदाई गुडाई कटवाई फ्रासिंग कराई उसके बाद मंडी में ले जाकर उपसल बेजने पर साड़े साथ जार तीन सो रुपए खर्चा आया अब मैं पूछना चाहते हूं मोदी जी ने किसान भाईयों जादत और आप इलाके के हो मोदी जी ने किसान सम्मानित के नाम पर छेह जार रुपए आपकी दाएने ये में डाले और साथ जार तीन सो रुपए आपकी भाई ये से डीजल के भाई बढाने से निकाल लिए तेरा सु रुपए जादा छेह जार दिये और तेरा सु रुपए जादा आप से बसूल कर लिए जब भारती जन्ता पार्टी का प्रतान सम्मानित दी है जब कांग्रेस की सरकार थी करसे हंतरों पर न जीएस्टी लगती दिया ठेक्स लगता था आज हर किसार के पृते के अंतर पर थैसर पर कंटी बेटर पर रोटा बेटर पर सब पर टेक्स लगा दिया है जीएस्टी लगा दिये और हर जिसका भाज सबा बहुत कुछ बढ़ चुका है किसानों के टेक्टर पर टेक्स निलगता था आज अठारा परसंज यह अश्टी लग गया जो टेक्टर चार लग होगा आता था चार लाग का उस पर अठारा परसंज निलगत के भाव बढ़ गए अब मैं आप किसान भाईयों एक आप सब दुखी हैं कांग्रेस पार्टी राज जी आपके मुद्ध उठाती है दूसरा है नोजमानों के समाल मानी राज जी आज गाओं का किसान मजदूर और मध्यंबर नोजबान आज परेशान रहें बेरोजगार है मद्ध प्रदेस में दो चार दिन बाद छोल कर प्रतेक समाचार पत्र में एक नद एक दिन पढ़े लगए लड़के एंजिनियर पिएजडी करे हुए ड़ जे सब एक नएक प्रतितर आथ महत्ता करने को मजबूर है जबूर है माँ बीमार है पिता जी कहते है बैक के लिए विस मध्यान में घूमता है रोजगार नहीं लगाता सोचता मेरे पिताजी ने सब कुछ किया आज हमारे लिए उस दोとう हमकि उधर जाता है आज आज समध्यांबर् किसान मज़जूर का बेटा गाओं में अपने घर काम करता है और पांच हजार रुपए में इंटर पास कर लेता है और जो पूझे पतियों के बड़े पैसे बालों के लड़के ददस हजार रुपए की महिनी के टूशन लगाते हैं अच्छा खुराख खाते हैं जब नंबर आते हैं अभी कांग्रेस के सरकार की नीद बदल द आते थे अब केवल सीधे परिक्षा करा रहे हैं जिससे फैल होते हैं और आज बेकार हो गए हैं इसलिए मैं आप से सबसे कहला चाहता हूं राज जी के नेतात में किसान मजदूर बैपारी सब लिकर पड़े और देशों बदलाव करें बहुत-बहुत धन्दबाद जयाहन अब हमारे बीच में मद्यप्रदेश कॉंगरेस कमेटी के लोगप्रिय नेता और प्रदेश कॉंगरेस कमेटी के अध्यक्स आदेनिये कमलाजी से आगरे करूंगा कि वो आए और अपनी बात रखें राहूल गांदी राहूल गांदी बारे जोडो आदेनिये कमलाजी है आदर ने कि राउल कांदी जी हमारे अखेल बार्ति एक कॉंग्रिस कमेटी ή कि अ कि आदर है प्रदेश के प्रबारी ये पी अगरवाल जी कि देख्व मुझे सिंग जी हमारे प्रतिपक्ष के नहीं ता गोवenne शुंग जी राफ़ सिंग जी मैं सब का नाम ने लेता क्योंकि राप्र युद जी को बोलना है मैं उनका टाइम ने लेना चाहता आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद, जो आप यह आए, आपने अपना प्यार राहुल जी को किया, आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने यह आकर मुझे, मुझे बल और शक्ति जी, राहुल जी जिस प्रदेश में आप आए हैं ये प्रदेश बेरोजगारी में नंबर वन ब्रस्टाचार में नंबर वन केसानों केसानों केसाथ अन्याय में नंबर वन सही बात है महिला परत्याचार में नंबर वन राहुल जी आप उस प्रदेश में आए हैं और आप जे शेहर में आए हैं ये शेहर मूल्यों का शेहर है ये हमारे संस्कृती का शेहर है संस्कृती का प्रतीक है और संस्कृती का प्रतीक केवल नहीं है यहां से जो संदेश आप भारत के संस्कृती का देते हैं यहीं संस्कृती हमारे देश को एक जंडे के नीचे रख जोडते हैं रिष्टा जोडते हैं सब समाज सब धरम को जोड के रखते हैं यह भारत की संस्कृति है और यह शेहर उस संस्कृति का प्रतीख है राउल जी आप ने भारत जोड़ो यात्रा निकाली आप अभी तक 2100 किलो मीटर चल लिये हैं राउल जी ने 2100 किलो मीटर चल लिया है 3700 किलो मीटर और चलेंगे पूरी यात्रा कंने कुमारी से कश्मीर तक 3700 किलो मीटर की है और यह जोड़ो यात्रा उस संस्कृति की रक्षा पर है यह जोड़ो यात्रा हमारे संब्रान की रक्षा की है ये यात्रा हमारे लाउजवानों की बविश्च की है, हमारे किसानों की मजबूती की है राउल जी कोई देश नहीं है जो ऐसी जोडो यात्रा निकाल सकता है कोई देष विश्छ में नहीं है जां इत्ते धरम होएं, इत्ते जातिया होएं, इत्ती भाषाएं होएं, इत्ते diğer होएं. ये भारत है। एसा कोई देश विश्प में नहीं है, जा इतनी देवी देवताएं होें, ऐसा कोई देश विश्प में नहीं है, जिसने अन्य धर्मों को भी जन दिया। है अभी राहूल जी गए थे हैं प्रडाम करने प्रग्यनांगी Yoda राफ जी गए महाकाल में कोई ऐसा देश है कोई ऐसा देश नहीं है लिधित के हे दिशंबर 2020 में आपने कॉंग्रेसर की सरकार बनाई आपने कॉंग्रेसर की सरकार बनाई कॉन सी चुरोकी हमारे सामने बनाई हुई थी, किसानों की सबसे ज़्यादा आत्म हत्या मध्य प्रदेश में, ये मध्य प्रदेश की पैचान थी, कौन से चुनों थी नहीं थी हमाने सामने, मैंने शुरू बात करी, महाकाल को भी मैंने सारे 300 क्रूर रुपे दिया, दिया, और मोधी जी आए, मोधी जी जैसे उनकी ही ओजना थी, मैंने शुरू बात किया, कि हमारे कृशी छेतर में मजबूत ही आए, हमने 27 लाग किसानों का करदा माफ किया, किया, हमने शुरू बात करी, अपनी नीती, कॉंग्रिस की नीती और नियत का परिशे दिया, 100 रुपाए 100 यूनिट बिजली, दी किसानों को बटकना नहीं पड़ा खाद के लिए, आज जो किसान बटक रहा है, खाद और बीज के लिए, जब कॉंग्रिस की 15 महीने की सरकार थी, बटकना नहीं पड़ता था, बटकना नहीं पड़ता था, पहले किस्त में हमने करदा माफ किया, दूसरा किस्त चल रहा था, सोधे से हमारी सरकार गिराई मैं मुक्यमंत्री था मैं भी सोधा कर सकता था पर मैं मद्देपदेश की पहचान सोधे से नहीं करना चाहता था आज सबसे बड़े चुनोती हमारे नौजवानों की बविश्व की है आज के नोजवान और हमारे बुजर्गों की दुनिया में बहुत अंतर है आज के नौजवान कोई ठेका नहीं चाहता कोई कमिशन नहीं चाहता आज का नौजवान तो अपने हाथों को काम चाहता है वेवसाई का मौका चाहता है पर अगर प्रदेश की पहचान बरस्टाचार से होए कौन सा निवेश आएगा अगर मिलावट से होए अगर माफिया से होए कोई क्या निवेश आएगा है तो ये सबसे बड़े चुड़ोती हमारे सामने है ये नौजवान जो मद्ध्य प्रदेश का निर्मान करेंगे बहुश में इनका भविश्य अगर अंदेरे में रहा तो मद्ध्य प्रदेश का भविश्य कैसे होगा तो अंत में मैं यही कहना चाहता हूँ अंत में मैं यही कहना चाहता हूँ राहुल जी को अभी उनकी बात सुनियेगा किस तरह उनकी तपस्या उनकी मेहनत से उन्होंने हमें प्रेरिट किया है पूरे देश को प्रेरिट कर रहे हैं और मुझे विश्वास है कि नौ माईने बाद फिर से कॉंग्रेस का जंडा मद्य प्रदेश की वेदान सबह में लेराएगा आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद अब मैं हमारे यहां के अखिल भारतिय कॉंग्रेस की कमेटी की ओर से परभारी स्री डेपरकाश जी अगरवाल साब से आगरे करूँगा कि वो यहां आये और राहूल गांदी जी को यहां अपने विचाहर रखने के लिए आमन्तित करें आदर्णिये जैपरकास अगरवाल श आधनिया राउल गांदी जी सब लोग आपको सुनना चाहते हैं लेकिन मैं सिर्फ एक मिनट में माकाल की इस धर्ती पर कॉंग्रेस के उन वरिष्ट नेताओं का नाम लेना चाहता हूं जिन्नों ने कॉंग्रेस में बहुत बड़ा इस्थान लिया है आधनिया डीपी मिश्रा साब गारगी शंकर मिश्रा जी शंकर द्याल शर्मा साब वी सी शुकला जी शामा चरन शुकला जी पी सी सेथी साब अर्जुन सिंग जी मोतिलाल वोरा साब सुभाश यादव जी अजीत कुरेशी जी सुरेश पिचोरी जी दिग्विजय सिंग जी क रखास को रहे हो आएं और यहां अपना संदेश दें अधेनिय राहूल गांधी जी वह हमारे बीच में आ रहे हैं उससे पहले एक मैं कवीता कहना चाहूंगा महाकाल की इस नगरी में एक तपस्वी आया है पावन माटी सुधरा को नमन करने आया है बारिस धूप से जूज क कर धूल मिट्री को चूम कर आंधी तूफानों को सह कर संगरोसों से तपकर दक्षिन से उत्तर की और पैदल चलकर आया है एक तपस्वाकाल की नगरी में एक तपस्वी आया है नफ्रतों को प्यार में बदलने जन्मानस की रूह सुनने अडिक सत्ता धीसों से लड़कर व अमनका संदेश पहलाने ना युक्का गांधी आया है महाकाल की नगरी में एक तपस्वी आया है ने ठकान ना विश्राम उसे ने जुकेगा ना रुकेगा कदम उसके चल पड़े हैं एक धरा को बचाने इस पावन प्यारी माटी में एक तपस्वी आया है महाकाल की नगरी में करते हैं उनका स्वागत वंदन पधारो राहूल जी विल्म्रता से आपका अभी वादन है पधारे राहूल जी आदेनी राहूल गांदी जी जे महाकाल जे महाकाल जे महाकाल स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट नेता हमारे प्यारे कारेकरता भाईयों और बहनों मद्यपदेश के युवाओं किसानों प्रेस के हमारे मित्रों आप सब का यहां बहुत-बहुत हार्दिक स्वागत नमस्कार कैसे आप अब तकरीबन 80 दिन हो गए कि भारत जोड़ो यात्रा कन्या कुमारी से कश्मीर जा रही है और आज हम आपके इस पवित्र शहर में आए हम सब ने दर्शन लिए और बहुत अच्छा लगा ये आपको जो शहर है जो महकाल मंदिर है शिवजी का मंदिर है आज हम शिवजी का नाम लेते हैं क्यूं लेते हैं हिंदुस्तान भगवान शिवजी को मानता है तो क्यूं मानता है आप में से कोई बता सकता है ये संसार के सबसे बड़े तपस्वियों को हिंदुस्तान मानता है अब देखिए सबसे बड़े शिवजी तपस्वी क्रिशन भगवान तपस्वी श्री राम तपस्वी और हिंदु धरम के किसी भी भगवान को आप देखिए सारे के सारे तपस्या करे हैं सही अगर और सिरफ भगवान तपस्या नहीं करते शिवजी का शिवजी का भगवान राम क्रिशन भगवान इनकी तपस्या का मुकाबला नहीं है मगर हिंदुस्तान कपस्या का देश है हिंदु धर्म में कपस्या की पूजा होती है सही बोला या गलत बोला हम कपस्या का आधर करते हैं उनके सामने हाथ जोडते हैं तो इस देश में ये तपस्या कौन है आपने कहा कि कन्या कुमारी से यातरा की बहुत बड़ी तपस्या की ये कोई बड़ी तपस्या नहीं है इसमें कुछ नहीं है मैं आपको बताता हूँ कि हिंडुस्तान में तपस्या कौन करता है कि सबसे पहले कि कोविट के समय में कि जो मजदूर कि बैंगलोर से मुंबाई से कि पंजाब से कि देश के एक कोने से दूसरी कोने गए वो तपस्या करते हैं कि दूसरे नंबर पे जो इस देश को भोजन देते हैं करोणों किसान और उनके परिवार चार बज़े सुबह उठके हर रोज तपस्या करते हैं बढ़ाई नाई माली एलेक्रिशन छोटे दुकानदार मजदूर ये सब तपस्या करते हैं रोज करते हैं जिन्दगी भर करते हैं और तपस्या करते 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 मर जाते हैं यह तो कुछ नहीं है यह तो तीन महीने की तपस्या है पाँच छे घंटे आठ घंटे लगा लो थोड़े सा घुटने में दर्द होता है थोड़े सी प्यास लगती है मगर यह तपस्या नहीं तपस्या किसान करता है मजदूर करता है अब मेरा सवाल है हिंदू धर्म कहता है हिंदू धर्म कहता है कि तपस्यों की पूजा होनी चाहिए तो इस देश में तपस्यों की पूजा क्यों नहीं हो रही है जो तपस्या कर रहा है उसको इस देश की सरकार कुछ नहीं देती और जो नरेंदर मोधी जी की पूजा कर रहा है उसको सारक असरे देती दो लोग नरेंदर मोधी जी की पूजा करते हैं दिन भर और उनको जो भी चाहिए मिल जाता है रेलवेस पोर्ट एरपोर्ट यह दको भाईया ड्रोन उड़ रहा है ये भी ले जाएंगे उठाके सडके बिजली पानी सब कुछ दो लोग पाँच लोग प्रधान मंत्री की पूजा करते हैं और हिंदुस्तान का पूरा धन उनके हाला हाले कर दिया जाता है और करोणों लोग करोणों लोग सुबह उठते हैं किसान 4 बजे उठता है हाथ पढ़ जाते है खून निकलता है मैं 2000 किलोमेटर चल रहा हूँ मैं आपको बताता हूँ बढ़े हाथ मिला न ये देखो हाथ मिलाया ये किसान नहीं है ये किसान नहीं है क्योंकि किसान के हाथ फटे होते हैं उसका गर्द उसके हातों में होता है उसकी तपस्या की निशान उसके हातों में होती है और इन सडकों पे हजारों किसानों से मैंने हाथ मिलाया और हर एक किसान मुझसे ये पूछ रहा है भूम फिर कर ये पूछ रहा है राहूल जी इस देश में हम तपस्या करते हैं इस तपस्या का हमें फल क्यों नहीं मिलता फर्टिलाइजर क्यों नहीं मिलता और जब मिलता है इतना महंगा क्यों है हमें अपने मेहनत के लिए सही दाम क्यूं नहीं मिलता हम बीमा का पैसा भरते हैं तुफान आता है आंधी आती है खेत बर्बात हो जाता है रुना आता है और जब हम बीमा की प्राइवेट कंपनी को फोन करते हैं फोन नंबर में कोई फोन नहीं उठाता है इंटरनेट पे सब कुछ मिल जाता है मगर किसान को जो बीमा देने वाली कंपनी होती है उनका अड्रेस नहीं मिल सकता पिर कहते हैं राहूल जी पेट्रोल साथ रुपे का था आज एक सो साथ रुपे का है हर रोज हमारी जेब में से पैसा निकलता है राहूल जी हम तपस्वी है यह सारा का सारा पैसा उन तीन चार पूजा करने वाले लोगों के हवाले क्यूं जा रहा है गीता में लिखा है गीता में लिखा है कि तपस्या करनी चाहिए तपस्या करनी चाहिए और फल नहीं देखना चाहिए मगर हिंदुस्तान की सरकार का काम जो तपस्या करता है उनको फल देने का है और कोई काम ही नहीं है इस सरकार का मैंने किसानों की बात की सिर्फ वो तपस्या नहीं करते चलिए युवाओं की बात करते है इन्हीं सरकों पे हर रोज युवाओं से मिलता हूँ तपस्या किये है पढ़ाई किये स्कूल गए बजमाशी किये तो मार भी पिटी है दो ती ठपड़ भी लगे है बच्चे हैं तपस्या किये एक्जैम लेते हैं तपस्या करने के बाद पता लगता है वियापम स्कैम हो गया तपस्यों से चोरी हो गई छोटे छोटे तपस्यों से इस स्टेट की सरकार चोरी करती है उनका भविश्य खतम कर दिया आज बच्चों ने मुझे कहा एंजिनियर बनना चाहते हैं क्या तपस्या की पढ़ाई की एंजिनियरिंग डिग्री ली अच्छा सिर्फ आपके पद तपस्या थी नहीं नहीं मेरे पिता किसान है उन्होंने भी तपस्या की मेरी माँ रोज खाना पकाती है उनकी भी तपस्या है मेरी दादी भी मदद करती है उनकी भी तपस्या है अच्छा डिग्री मिली तो क्या हुआ चुप हो जाते हैं चुप हो जाते हैं क्योंकि इस देश में तपस्या का फल नहीं मिल सकता बेटा बताओ क्या करते हो मजदूरी करता हूँ मैं मेरे तपस्या का फल मजदूरी मध्य प्रेज़ेशी सरकार ने हिंदुस्तान की सरकार ने दिया नहीं पकोड़े भी नहीं होते भई या आज कल पकोड़े भी नहीं चल रहे तो कहने की बात थी चलिए चोटे दुकानदारों की बात करते है चोटे दुकानदारों की बात करते है और जो smaller medium business है अच्छा मैं भूल गया प्रेस वालों की भी बात करनी है इनकी भी बात करनी है इनको नहीं जोड़ना अभी बोलता हूँ तो तो सुनो सुनो तो चोटे दुकानदार है उनके साथ उनके साथ नहीं नहीं मैं सब की बोलूँगा आज मैं महाकाल गया हूँ तो तपस्या की बात करनी है उन्हीं से सीखा हूँ मैं आज पंडी जी ने मुझे बोला उन्होंने मुझे बोला कि आपका प्रेस कॉन्फरेंस मुझे बहुत अच्छा लगा मैंने जो आपने बोला उसको समझ लिया मैंने का आपने ही मुझे समझाया है तो देखिए छोटा दुकानदार सुबह उठता है उसके साथ दो तीन लोग काम करते है तिन भर काम करता है कभी कभी किसी को पैसे की जरुवत होती है वो भी दे देता है काम करता है उसके पास इतना पैसा नहीं होता जैसे बड़े उद्योगपती होते हैं उनके पास करोणों रुपे होते हैं तो अगर बड़े उद्योग पतियों का कैश फ्लो रुख जाए जैसे कोरोना के समय हुआ उनको कोई मुश्किल नहीं होती एक महीना, दो महीना, तीन महीना, चार महीना, छे महीना, एक साल उनका कैश फ्लो रोक लो, कोई प्रब्लम नहीं इन बिचारों का अगर आपने कैश फ्लो पंद्रा दिन, एक महीना रोक दिया, तो आपने इनका गला घोट दिया, मतलब यूँ पकड़ लिया उनको, और अगर आपने दो महीने कर दिया, तो आप इनको मार दोगे, खतम कर दिया, अब देखिये, मैं ये दुकानदारों की स्मॉलः मीटियम बिजनस की बात क्यूं करता हूँ, क्योंकि यही लोग देश को रोजगार देते हैं, मतलब पुरा पुरा जुड़ा हुआ है, ये लोग देश को रोजगार देते हैं, युवाओं को काम देते हैं, तो पूरा सिस्टम जुड़ा हुआ है किसान लोगों को भोजन देते हैं तो बैलन्स की ज़रूत होती है कि सरकार ने क्या कहा क्या किया अभी छे बज रहे हैं आठ बजे इन सब को याद है कि कोई नहीं भूला यह घड़ी रेखते हैं आठ बजे है कि इनके दिल में धर्ट के उनका दिल तेजी से दोड़ता है आठ बजे नरेंद्र मोधी जी ने नोड़ बंदी कीति और पिस चार गंटे बाद 12 बचते कहते हो 12 बजे जी एस्टी की थे आठ बजे नोटबंदी बारा बजे जी एस्टी लागों की और इनकी जो तपस्या है उस तपस्या से चोरी की क्यों किया यह पॉलिसीज नहीं थी यह आप मत सोचिये और जो हमारे चोटे दुकानदार है स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाते हैं आप यह मत सोचिये कि यह पॉलिसीज थी यह आपके कैश फ्लो को खतम करने के हतियार थे देखो समझ गया ना दुकान चलाते हूं ना देखो समझ गया यह पॉलिसीया नहीं है जो कोविट के समय किया गया नोट बंदी और जी एसटी और जो किसानों के साथ इन्हों ने करने की कोशिश की मगर किसानों की शक्ति ने इनको रोग दिया यह पॉलिसीज नहीं थी यह हतियार थे किसके लिए हत्यार थे किसके हत्यार थे वही जो 3-4-5 बड़े उद्योग पती हैं उनके हत्यार हैं उनके हत्यार है और लक्ष्य क्या है रही कि हिंदुस्तान की जो तपस्या हैं एंदुस्तान के जो तपस्वी हैं उनको दबाओ उनको कुछलो और उनके जेव में जो पैसा है उसको छीन कर पांच-छे लोगों दे दो नुक्सान देश का हो रहा है युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है और मिल नहीं सकता क्योंकि आपने वो रीड की हड़ी तोड़ दी नोट बंदी करके GST करके कोविड में जो आपने किया अरब पतियों का करजा माफ कर दिया इनको छोड़ दिया एक रुपिया तक नहीं दिया इनको तो आपने रीड के हदी तोड़ दी और इसको अब फिर से बनाना पड़ेगा फिर से जोड़ना पड़ेगा तब हिंदुस्तान को जाके रोजगार मिलेगा पर इसकी बात करता हूं अच्छा देखिए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं यह जो यहां बैठे हैं इनकी गलती नहीं है कि इसमें इनकी गलती नहीं है ठीक है यह बिचारे तपस्या करते हैं मैं देख रहा हूं इनको ठीक है पैदल नहीं चल रहे हैं मगर ट्रक पे तो बैठे हैं और वो भी तपस्या है बतलब असी दिन से बैठे है इनकी तपस्या क्या है इनकी तपस्या है सच्चाई को देखो सच्चाई को देखो, सच्चाई को समझो और देश की जनता को बताओ ये करना चाहते हैं ये करना चाहते हैं अपनी तपस्या करना चाहते हैं ये देश को सच्चाई दिखाना चाहते हैं लड़ते हैं ये पीछे से लगाम लगी हुए लगाएं किसके हाथ में वही लोग जो नरेंदर मौदी जी की पूजा कर रहे हैं उनके हाथ में तो ये हो रहा है देश में BJP के लोग बगवान के सामने हाथ जोड़ते हैं और पिर जो इस देश में तपस्या करता है उसको खत्म करते हैं मतलब भगवान का अपमान करते हैं क्योंकि तपस्या ही भगवान है और हिंदुस्तान के किसान के अंदर भगवान है मजदूर के अंदर भगवान है चोटे दुकानदार के अंदर भगवान है मीडियालों के अंदर भगवान है तो जब ये लोग इस देश की तपस्या से चोरी करते है तो ये देश के भविश्य को नुक्सान पहुचाते है युवाओं को चोट पहुचाते है अगली पीडी को चोट पहुचाते है 2000 किलोमेटर चले है मैंने कहा कोई बड़ी बात नहीं है मैं आपको बता रहा हूँ अजीब सा है आप देख लीजिए चेहरे देख लीजिए कोई ठका नहीं है ऐसे लग रहा है मुझे की सुबह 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 उठाओं नहां के आया हूँ मैं बता रहूं आपको क्यूं? क्यूंकि देश के तपस्वी बात समझ रहे है किसान मजदूर छोटे दुकानदार युगा बात समझ रहे है कहरें कि हाँ देश के तपस्वियों का अपमान हो रहा है बात समझ रहे है और इस यात्रा को मदद कर रहे है ये कॉंग्रेस पार्टी की यात्रा नहीं है ये हिंदुस्तान की यात्रा है किसानों की यात्रा है मजदूरों की यात्रा है चोटे दुकानदारों की यात्रा है युवाओं की बुजूर्गों की माताय बेनों की यात्रा है प्रेस वालों क से इस यात्रा की मदद करने बच्चों ने पिगी बैंक दिया दो बच्चों ने महीनों पैसे बचा के पिगी बैंक दिया कोई पानी दे रहा है कोई परोंठे दे रहा है कोई अनाज दे रहा है कोई घर से चाय ला रहा है कोई चल रहा है कोई चिट्थी लिख रहा है कि मैं आपके साथ चल नहीं सकता हूँ मैं ड़ता हूँ सरकार से ड़ता हूँ मगर मैं आपके साथ हूँ बहुत लोग हैं तो इस प्यार के लिए आपकी मदद के लिए दिल से मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ और ये कभी मत भूलिए ये कभी मत भूलिये ये देश तपस्यों का है और हिंदु धरम भी तपस्यों का है धन्यवाद जैहिन अब मैं हमारे शियोजग स्री पीची सर्बा साहब से कहूंगा कि वो अभारवेक्ट करें जोड़ो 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 ये राहूल गांदी जी के जो भारत जोड़ो पद्यात्रा इसमें आप लोग सब साथ देंगे बारत पाता की ये राहूल नहीं आंदी है ये राहूल नहीं आंदी है जो पद्यात्रा करे वो गांदी है जो पद्यात्रा करे वो गांदी है राहूल जी मैं कहना चाहता हूँ आपका अभार वेक्ट करना चाहता हूँ लेकिन जो आपने कहा कि ये तपस्या नहीं है लेकिन ये तपस्या है आप महांकाल 200 क्लोटर पेदल चलके आई आपने आईकान आदिवासी समाच के आईकान टंट्या मावा दो हbayर कियोमेटर पेदल चलके अब प्रणाम किया आप उंकारेश्वार और नर्मदा माई की पूजा आपने की आपने आज महांकाल की पूजा की अब बावासाव अंबेट करके महुझ जनुस्वरी विर गए और वहाँ इस परीपर जाकर आपने संकर्प किया कि हमारे देश के संविधान को बचाएंगे इसलिए यह आपकी तवस्या है मैं आभान मानना चाहता हूँ खबर नाजी का हमारे कॉंगरेस के अद्धेक जेपी अकरवाल साब का अधनी सुरेश पचोरी जी का हमारे नेतर प्रस्भी का सभी विदायकों का अभी सभी पर्द्याइक अभाएंगे आपकी अधनी और लिए यह आपकी तवस्या है